छट पूजा के दूसरे दिन खरना की शुरुवार चार दिन तक चलता है छट का महापर्व प्रसाद के रूप में ग्रहण की जाती है खीर सूर के उपास्ता के महापर्व छट के दूसरे दिन खरना की परंपरा होती है चार दिन तक चलने वाले छट महापर्व के दूसरे दिन खरना किया जाता है हर दिन का अपना-पना महत्व होता है यहां खरना का अर्थ होता है शुद्धी करन इस दिन महिलाएं उपवास करती है और छटी मईया का प्रसाद तयार करती है खरना में गुड की खीर बनाने का रिवास है यह खीर मिट्टी के चूरह पर तयार की जाती है व्रती महिलाएं रसाद के रूप में सबसे पहले खीर को ही ग्रहन करती है उसके बाद इसे लोगों में बाट दिया जाता है इस दिन सूरिदेवता की विधिवत पूजा का भी विधान है इस दिन रोटी, गुड की खीर और फल का भोग लगाया जाता है खरना वाले दिन भगवान का विशेश प्रसाद वरत रखने वाले ही तयार करते हैं और शाम के समय भगवान को अर्पित करने के बाद ही उसे ग्रहन करते हैं खरना से जो उपवास आरंब होता है वो सब्तमी तिथी के दिन अर्ग देने के साथ समाफ्थ होता है इस दिन मिट्टी के चूले पर गुड की खीर बनाई जाती है इसके लिए पीतल के बरतन का प्रयोग करना महत्पून समझा जाता है ये खीर बहुती शुद्धता और पविद्धता के साथ बनाई जाती है इसलिए मिट्टी के चूले का प्रयोग होता है खीर के लावा गुड की अन्य मिठाई जैसे ठेक हुआ लड़ू आदी भी बनाए जाते है खरना की ये खास खीर सिफ वरती इनसान ही बनाता है पूरे दिन वरत रखने के बाद शाम के समय वरती इसी गुड की खीर का सेवन करते है शाम के समय व्रत रखने वाले व्यक्ति कमरा बंद कर इस खीद का सेवन करते हैं इसके बाद पूरा परिवार व्रती से आशिरवाद भी लेता है सबसे पहले सुभा सुभा पूजा इस्थर और घर को अच्छी तरह से साफ करे खरना के दिन पूजा करने वाली महला या पुरुष साफ सुत्रे वस्त धारन करें पूजा के स्थान पर गन्ये का प्रयोग होता है इस दिन गन्ये के तुकडे और उसके रज से पसाथ बनाये जाता है शाम को केले के पत्ते पर खीर के कई भाग किये जाते हैं अलग-अलग देवी देफताओं छट मैया सूरी देव का हिस्सा निकाला जाता है इसके बाद केला, दूद, बाकी पकवान भी उसके उपर रखे जाते हैं फिर छटी मैया का ध्यान करते हुए इन्हें अर्पित करने के बाद व्रती महलाएं ग्रहन करती हैं खरना के दिन सूर्यास के ठीक पहले व्रती सूरी देव को अर्ग भी देती हैं सबसे पहले छटी मैया के पूजन स्थल पर एक दीपक जलाया जाता है फिर पानी में गंगा जल और दूद मिराकर सूरी देवता को अर्पित किया जाता है पूजा के बाद सूरी देफता को प्रसाद का भोग लगाय जाता है और उसे लोगों में वित्रित कर दिया जाता है फिर व्रति स्वेम प्रसाद ग्रहन करती है इसे नैवेद भी कहा जाता है NBT ओलाइन की रिपोर्ट